याद होगा जब मैंने पहली वीडियो बनाई थी केसीपी के ऊपर, उस पर मैंने कहा था आपको कि मैं 1750 thyssen krupp ग्रुप और DCS800 KCP इन सभी से रिलेटेड जो भी जानकारी होगी वो एक एक करके आपको वीडियो के माध्यम से देता रहूँगा। उसी सीरीज में हम आगे बढ़ते हुए आज हम thyssen krupp ग्रुप के बारे में बात करेंगे। थाइसन, ठीक है दोस्तों, थाइसन के बारे में बात करना एक बहुत ही अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि थाइसन मशीन जो है वो एसी सप्लाई पर वर्क करता है और आगे चल करके मुझे जो लग रहा है कि DCS800 के फॉल्ट्स को देखते हुए, नज़र में रखते हुए मुझे जो लगता है, मैं वो अपना पर्सनल एस्पेक्ट आपके सामने रख रहा हूँ। धीरे धीरे DCS800 को लोग कम कर रहे हैं, धीरे धीरे DCS800 को कम कर रहे हैं क्योंकि इसकी जो मटेरियल हैंडलिंग है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। इसके मटेरियल्स काफ़ी कॉस्टली हैं। कॉस्टली ऐसे पड़ रहे हैं जैसे टैको जनरेटर आप ले लो, हर सीजन में आप अगर 10 मशीन चला रहे हो, मैं इसको थोड़ा सा डिटेल में बात करूंगा क्योंकि ये वीडियो लंबी है, लंबी जाने दीजिए, लेकिन जानकारी होनी भी तो चाहिए। छोटी वीडियो बनाने से क्या मतलब है जब जानकारी अधूरी रहे। इधर मैंने 3-4 कमेंट्स पढ़ा है जिसमें क्लियरली ये लिखा जा रहा है कि सर आपके वीडियोस तो अच्छे हैं, कंटेंट्स अच्छे हैं, नो डाउट, लेकिन जानकारी अधूरी है। तो दोस्तों जानकारी अधूरी रहने का एक रीज़न यही है कि हमें कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स को कवर करना रहता है, इसलिए टाइम ज़्यादा लगता है। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, हम एक एक करके समझ ले रहे हैं। मैं कह रहा था कि DCS800 की वैल्यू अब कम हो रही है एस्पेक्ट ACS के 850 या 800 जो भी होगा। ठीक है, मैं बताता हूँ क्यों। इसमें ट्रिपिंग ज़्यादा है, ज़्यादा है ACS800 की अपेक्षा। इसमें केसीपी यूज किया जाता है और इसमें थाइसन यूज किया जाता है या NHEC use किया जाता है। इसकी कैपेसिटी 1750 होती है और इसकी कैपेसिटी 1250 होती है। अगर मैं एक मालिक हूँ, मैं एक ओनर हूँ, तो मैं ये कोशिश करूँगा कि हमारी मशीन ज़्यादा से ज़्यादा साइकिल चले। साइकिल जितना ज़्यादा चलेगा प्रोडक्शन उतना ज़्यादा होगा। और एक चीज़ और है, अगर मान लेते हैं हम मोटी मोटा 4 मिनट का टाइम लेकर के चलते हैं एक साइकिल का, तो एक साइकिल में केसीपी जो है वो 1750 केजी का आइटम निकालेगी मटेरियल, वहीं जो थाइसन है वो 1750 का निकालेगी, सॉरी 1250 का केसीपी और 1750 का थाइसन। तो आप बताइए आप किसको प्रेफर करेंगे? ऑब्वियसली थाइसन को प्रेफर करेंगे। इसलिए ही नहीं बल्कि और भी चीज़ें हैं, जैसे मटेरियल्स बहुत ज़्यादा टिपिकल हैं, बहुत ज़्यादा टफ हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ तो ये जान लीजिए कि इसमें मटेरियल्स DCS800 में ज़्यादा लग जाते हैं।
ACS 800 की अपेक्षा। कैसे, मैं वो दिखाता हूँ आपको। इसमें हमारा जो टैको जनरेटर है ये ख़राब होता है, थायरिस्टर ख़राब होता है, साथ ही साथ इसमें पावर कार्ड्स की शिकायत ज़्यादा आ जाती है सीजन में। डीसीएस में पिन 4 है और कॉन 4 है, इसकी शिकायत ज़्यादा आ जाती है। अभी हाल ही में हमारे एक वीवर हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया रात में, वो काफ़ी परेशान थे। उन्होंने बोला सर हमने सारा कुछ ए टू जेड सब चेक कर लिया, जैसे ही टर्न ऑन करते हैं हमारी ड्राइव जो है वो बंद हो जा रही है। मैं वीडियो अभी इसी में अटैच कर रहा हूँ दोस्तों, इसी सेक्शन में मैं ये वीडियो अटैच कर रहा हूँ। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए कि इस वीडियो का क्या आस्पेक्ट है, क्या प्रॉब्लम इनके वीडियो के साथ आ रही थी। वीडियो में देखा कि जैसे ही ये टर्न ऑन कर रहे हैं तुरंत ये चला जा रहा है, बंद हो जा रहा है। तो इनके साथ प्रॉब्लम था, जो भी आस्पेक्ट्स हैं मैंने चेक करने के लिए बोला इनको, तो इन्होंने जब चेक किया तो जो हमारी पीएलसी को कमांड देते हैं अलग अलग जगह पे लगे रहते हैं, ठीक है दोस्तों, उन वायर का एक हिस्सा टूट कर जा करके किसी बॉडी से टच हो गया था, जिससे पूरी की पूरी जो मशीन है वो ग्राउंड हो जा रही थी, अर्थ हो जा रही थी, इस वजह से ये बंद हो जा रहा था। तो ये सारे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स DCS 800 में ज़्यादा देखने को मिलते हैं अपेक्षाकृत ACS 800 को। तो आज की ये वीडियो मैं ACS 800 के बारे में बनाने जा रहा हूँ। ACS 800 में thyssen krupp के बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसको बिना डिले किए हुए देखिएगा। अगर आप स्किप करेंगे तो ये वीडियो थोड़ी सी थ्योरेटिकल है, भूल जाएंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा। सबसे पहले हम देखेंगे इनिशियली जो हमारा पीएलसी होता है उस पीएलसी का इनपुट क्या क्या होता है, हम उसके इनपुट में क्या क्या देते हैं और उसका आउटपुट क्या क्या निकलता है। तो सबसे पहला जो टॉपिक होगा वो यही होगा कि पीएलसी जो है उस पीएलसी में इनपुट क्या हम दे रहे हैं और उसका आउटपुट क्या निकल रहा है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके बाद जो हम चीज़ें देखेंगे वो एचएमआई का पूरा डिस्क्रिप्शन देखेंगे कि एचएमआई क्या होता है, किस तरीके से काम करता है। और इन सब चीज़ों से जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि टाइमिंग किस तरीके से हम सेट करते हैं, साइकिल टाइमिंग, जो कि मैंने बहुत सारी वीडियोज़ में बता के रखा है, फिर भी इस वीडियो में बताऊंगा। प्लस किस सेक्शन पे कितने एम्पियर का फ्यूज हम लगाते हैं, रिकमेंडेड स्पेयर्स क्या क्या हैं और एक पैनल को खड़ा करने में मटेरियल्स कौन कौन से लगते हैं, उनकी रेटिंग्स क्या क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए फ्यूज डिस्क्रिप्शन।
फ्यूज के फेरोल नंबर जब आप देखेंगे, जो हमारी फ्यूज लगी रहती है, कुछ इस तरीके से किटकैट टाइप की फ्यूज लगी रहती है, इसमें इनपुट आता है और यहाँ से आउटपुट निकलता है। यहाँ पर फेरोलिंग की जाती है, उसमें F one, F two, F three, F seven तक, एफ टेन तक रहता है। टोटल दस फ्यूज हम लगाते हैं। कितने फ्यूज यूज करते हैं? दस फ्यूज यूज करते हैं कंट्रोलिंग के। उनका रेटिंग है क्या है? आर वाई बी इंडिकेशन के लिए हम F one, F two, F three use करेंगे, जिसमें चार एम्पियर की फ्यूज लगेगी। एफ फोर, एफ फाइव में one point two K V A transformer primary के लिए यूज करेंगे, दस एम्पियर का फ्यूज। एफ सिक्स पर ड्राइव को सप्लाई दी जाएगी छः एम्पियर का फ्यूज और पी एल सी को पावर सप्लाई दी जाएगी वो चार एम्पियर का एफ सेवन पर। एफ एट पर चौबीस वोल्ट S M P S को सप्लाई दी जाएगी, वो होगा चार एम्पियर का। इसी तरीके से आर्मेचर वोल्टेज मीटर पैनल पर हमारा चार एम्पियर का। अब हम टाइमर की बात कर लेते हैं, तो इस टाइमर को आप, मैं कहूँगा कि आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये टाइमर, और इसी हिसाब से आप सेटिंग कर लीजिएगा अपने मशीन का। टाइमर कुछ इस तरीके से है। मस्किट सप्लाई डिले जो है वो दो सेकंड पर रखेंगे, टी वन के नाम से हम इसको जान लेंगे। और इसी तरीके से मस्किट सप्लाई का ड्यूरेशन, डिले कितना रखेंगे, एक मस्किट से दूसरे मस्किट में डिले कितना रखेंगे, दो सेकंड का। एक मस्किट की सप्लाई जब हम देंगे, उसको इनपुट करेंगे, वो कितने डिले होंगे, ट्वेंटी सेकंड तक आप मस्किट को मशीन में इंटर करेंगे। Suit wash duration, pre wash delay, curing time, first wash, second wash, सिर्फ heavy to light, plough delay, plough back, ये सारे के सारे टाइमर हैं जो टोटल ट्वेंटी टू टाइमर्स हैं। इन सेटिंग्स को आप ढंग से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो एक मटेरियल जो होता है thyssen Krupp centrifugal machine के लिए एक पैनल लगाते हैं, उस पैनल में हम क्या क्या यूज करते हैं, छोटे से लेके बड़े तक सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं बात करूंगा। सबसे पहले आप फाइव पिन सॉकेट यूज करेंगे पाँच एम्पियर का। उसके बाद एक थर्मोस्टेट यूज करेंगे जो उसके टेम्परेचर को सेंस करेगा। टागल स्विच यूज करेंगे छः एम्पियर का single pole. Terminal block six square M M, six square M M, ten square M M end plate. तो ये तो हमारे हो गए पैनल के एलिमेंट्स के सभी मटेरियल्स। पुश बटन, कितने कॉयल लगेंगे, कितने वायर लगेंगे, एच एम आई के टच एच एम आई कलर कितने रहेंगे, L I C, L C D के इंचेज कितने रहेंगे, वो सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। इन सब चीज़ों के साथ साथ हमें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो होता है कंट्रोल ट्रांसफार्मर, जिसकी रेटिंग होगी वन के वी ए। इस बात को ध्यान से देख लीजिए, वन के वी ए की रहेगी। फ्यूज लिंक बीस एम्पियर का रहेगा, छः एम्पियर का, चार एम्पियर का, दस एम्पियर का। ये बुशमैन का होगा दोस्तों। किसका? बुशमैन का। बुशमैन वाले जो फ्यूज हम लगाते हैं उसमें सबसे अच्छी बात ये रहती है कि ये जब कभी भी हल्का सा भी एबनॉर्मेलिटी होता है तो ये सेंस करके उसको कंट्रोल करते हैं, तुरंत ट्रिप नहीं हो जाते हैं। रिले बोर्ड हम यूज करेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा, रिले बोर्ड जो है वो रिप्यूटेड होना चाहिए। आगे बढ़े तो न्यूट्रल लिंक सोलह एम्पियर का होना चाहिए। और आगे देखिए, अब हम इसी तरीके से आगे बढ़े हैं तो अगला जो स्टेप है हमारा, ये ड्राइव में करंट ट्रांसफार्मर हम लगाएंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा। ए सी बी बारह सौ पचास एम्पियर का लगाएंगे, हमने ए बी बी का यूज़ किया, आप किसी का भी यूज कर सकते हो। करंट ट्रांसफार्मर बारह सौ पचास बटा बारह पाँच एम्पियर, बारह सौ मैं इसको लिख देता हूँ, बारह सौ पचास बाई फाइव एम्पियर का हमारा करंट ट्रांसफार्मर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो इसी तरीके से अगर हम आगे बढ़ें तो हमारा जो मेन स्विच है वो 630 एम्पियर का है। सेमीकंडक्टर फ्यूज हम इसमें 800 एम्पियर का लगाएंगे। एसी ड्राइव होगा 250 किलोवाट चार सौ उनहत्तर एम्पियर का, और आईजीबीटी जो 380 वोल्ट से 415 वोल्ट की एबीबी की ही होगी। आगे बढ़ लीजिए, इन्वर्टर मॉड्यूल होगा इसमें, साथ ही साथ Modbus adapter for ACS लेंगे, एलसीएल फिल्टर यूज करेंगे, और इसी तरीके से drive control R D C U twelve C का होगा। और ये सारे मटेरियल के लिस्ट हैं। तो इस तरीके से आप इस चीज़ों को समझ सकते हैं कि किस तरीके से एक thyssen krupp मशीन को हम फुलफिल कर सकते हैं किन किन चीज़ों का यूज करके। मैंने अभी आपसे डिजिटल कार्ड के इनपुट की बात की थी। Digital card input in the sense कि हमारा जो आ, इन सॉरी क्या वो पीएलसी के बारे में, इसमें हम पीएलसी को लेकर दिखाते हैं कि हम कौन-कौन से इनपुट के यूज किए हैं इन चीज़ों इसमें, उसको ध्यान से देख लीजिएगा। पीएलसी है तो पीएलसी को ऑब्वियस है कि सबसे पहले हम पावर सप्लाई देंगे, तो हमारा एल अर्थ न्यूट्रल ये सप्लाई चली गई 230 वोल्ट किसको, पीएलसी को। डबल एस ये डीसी सप्लाई के लिए 0 वोल्ट, ये दोनों डीसी सप्लाई के लिए चले गए 24 वोल्ट। अब एक्स जीरो जो होगा वो हमारा स्पीड सेंसर प्रॉक्सिमिटी 1 होगा, एक्स वन जो होगा स्पीड सेंसर प्रॉक्सिमिटी 2 होगा, L C L feedback I S U I N U feedback fan के लिए जाएगा। इसी तरीके से एक्स थ्री और एक्स फोर टोटल एक्स ट्वेल्व तक का इस ड्राइव पर, इस पैनल पर मैंने आपको दिखा दिया। ये डिजिटल इनपुट कार्ड बार बार मैं बोल रहा हूँ पीएलसी के लिए यूज किया जा रहा है। किसके लिए? पीएलसी के लिए। जो हमारी पीएलसी लगी रहती है उसमें जो हम फेरुल बहुत सारे वायर जाते हैं, वो वायर किस किस चीज़ के होते हैं वो मैं इसमें दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। ये 12 सेक्शंस दिए गए हैं, इन 12 सेक्शंस कुछ इस तरीके से हैं, इनका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको खूब ढंग से देखिए, पैनल खोलिए। अभी मैं थियरी बता रहा हूँ तो आपको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आएंगी, लेकिन आप इसको कोरिलेट करेंगे जा करके पैनल से, पीएलसी से, तो आपको सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर नज़र आएंगी। आगे बढ़िए, अब एक्स तेरह से लेकर के एक्स थर्टी सेवन तक हम यूज करेंगे। सबसे अच्छी बात ये होती है थाइसन के पीएलसी में हमारे पास 16 से लेकर के 23 तक तकरीबन सात पॉइंट्स स्पेयर मिलते हैं जिसको हम किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं जिसमें प्रॉब्लम्स होगी, अगर वो ऑपरेटल है, उसमें इस तरीके का प्रोग्राम किया गया है तो पीएलसी में। अब इस तरीके से देखिए, बॉबलिंग प्रॉक्सी है, bottom valve close proxy, bottom valve open proxy, और आगे बढ़ो plough rest, plough in, plough down, brake proxy, charge sensor, soot down proxy, air pressure, feed valve one and two. ये सभी इनपुट हैं। क्या है दोस्तों? इनपुट। बार बार मैं कह रहा हूँ ये पीएलसी के इनपुट हैं। अब respective X zero, X one, X two, तो इसका रेस्पेक्टिव जो आउटपुट का होगा वो Y naught, Y one, Y two, ये इसके हमारे क्या है, ये हमारे आउटपुट हैं। अब इनके थ्रू हम क्या आउटपुट लेंगे वो भी देख लेते हैं। ये हमारे आउटपुट की श्रेणी है जिसमें हम why not से लेकर के वाई सेवनटीन तक एक सेक्शन में लेके चल रहे हैं, और वो कौन-कौन से हैं आपके नीचे रखे गए हैं, इनको ढंग से देख लीजिए। आईएसयू स्टार्ट का है, मेन कॉन्टेक्टर ऑपरेटिंग फीडबैक का है, चार्जिंग कॉन्टेक्टर का है, ब्लोअर मोटर का है, ISU INU, ISU INU fan का है। ये दोनों स्पेयर जैसा कि मैंने दिखाया था ये स्पेयर आपके बारे में। सिस्टम हेल्दी का है, सिस्टम ट्रिप का है, इंटरलॉक का है, बॉटम वॉल ओपन क्लोज का है, प्लाउ इन का है, सोलेनाइड का है, प्लाउ अप डाउन का है और सिरप का है। आगे बढ़िए, आगे जो डिजिटल आउटपुट कार्ड में हम यूज करेंगे वो दूसरा है, क्या है देख लीजिए। अब हमने सत्रह तक के आउटपुट दिए थे, अब ये बीस से सैंतीस तक के आउटपुट कार्ड है, इनको देखिए क्या क्या है। दो स्पेयर पीछे थे, दो स्पेयर आगे हैं, बाकी स्पेयर यहाँ पर हैं। Brake solenoid, MTC solenoid, water wash, soot wash, feed valve open close, और ये scrub wash, soot wash down up down, feed valve open, sugar scavenging solenoid. ठीक है दोस्तों, अब ये तो हमारा डिजिटल आउटपुट का कार्ड हो गया। अब ये डिजिटल आउटपुट और इनपुट कैसे है, किस तरीके से काम करता है, वो तो आप देख ही लेंगे। अब जब कभी भी हम किसी भी थाइसन मशीन को हो या केसीपी को हो, जब ऑन करते हैं तो उस ड्यूरेशन में किन किन बातों का ध्यान रखते हैं वो देख लीजिए। एड्रेस जा करके चेक करिएगा, एक्स वन से लेकर के एक्स ट्वेंटी फोर तक क्या क्या है वो देख लीजिए। Emergency push button, plough up proxy feedback, brake proxy feedback, upper valve proxy feedback, plough back proxy feedback, motor blower, drive ready zero speed feedback, MPCB. इन सब चीज़ों का जो थ्योरी है वो मैंने आपके सामने ला करके रख दिया है। अब रही बात इसके प्रैक्टिकल की, तो मैं आपको एक प्रैक्टिकल की वीडियो इस इस थियरी के तुरंत बाद लिंक कर रहा हूँ, उसको पूरा देखिए किस तरीके से ड्राइव को ऑन किया जाता है, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान में रख करके हम एक मोटर को ऑपरेट करते हैं। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिए।
फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि केसीपी में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं और किस तरीके से हम इसको ऑपरेट करते हैं, मतलब किस तरीके से हम इसको चालू करते हैं। सबसे पहले तो आप इसमें मेस बहुत ज़्यादा देख रहे होंगे। एक्चुअली मैं इस पर काम कर रहा हूँ क्योंकि हमारा प्लांट चलने वाला है तो केसीपी को भी रन करना है। तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, हम 10 नंबर मशीन है हमारा, हम इस 10 नंबर मशीन को ऑपरेट करना चाहते हैं। अभी हालांकि इसको हम हेल्दी मोड में रखे हैं, तो सबसे पहले हम इसको बंद कर लेते हैं। ये हमारा मशीन बंद हो गया। अब चलिए अब शुरू करते हैं वन बाय वन किन किन चीज़ों पर हम विशेष ध्यान देते हैं। सबसे पहले हम मोटर की मेगर वैल्यू को चेक करेंगे खूब ढंग से। ये अब बहुत हुआ इंतजार, अब हम चालू करते हैं अपने इस पैनल को। सबसे पहले हम ऑन करेंगे अपना ब्लोअर मोटर। ये हमारा ब्लोअर फील्ड में चल गया। ये मेन एमसीबी हमने ऑन कर ली। अब यहाँ पर ये स्टार्ट का बटन है, ठीक है दोस्तों, मैं इसी को प्रेस करूंगा। ये स्टार्ट बटन है। अब आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर प्रेस करते ही क्या होगा फंक्शन, देख लिया आप लोगों ने। ये कॉन्टेक्टर हमारा ऑन हुआ। अभी हमारा मेन कॉन्टेक्टर नहीं होल्ड हुआ क्योंकि हमारा जो ड्राइव है वो रिमोट मोड में है। हमारी सारी वीएफडी लाइन में आ गई। हम यहाँ से ऐसे चेक कर लेंगे कि सारे फैन चल रहे हैं कि नहीं। आप देख सकते हैं इसमें सारे फैन चल रहे हैं। अब हम आते हैं सीडीपी मोड में, ठीक है दोस्तों। अब इस सीडीपी में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है इसके पैरामीटर को चेक करना स्टार्टिंग से पहले। जो है सबसे पहले आप चेक कर लेंगे, इसके पैरामीटर में जाइए। अब आप आ जाइए सबसे नीचे लिमिट में, इसके सारे लिमिट के वैल्यूज़ को चेक कर लीजिए एक एक करके, ठीक है ना दोस्तों। इसमें 20 लिमिट्स है, मैं आपको पैरामीटर का एक सेक्शन वीडियो दे दे रहा हूँ, आप ज़रूर देखिएगा। दूसरी चीज़ आप ये देख लीजिएगा कि कभी भी आप जब भी चालू करिए तो हमारा हमेशा मेन स्विच का आप वोल्टेज ज़रूर देख लीजिए कि हमारा वोल्टेज पूरा मिल रहा है या कहीं पर ब्रेक हो रहा है, कोई प्रॉब्लम है या नहीं। उसके बाद हम इसको ऑपरेशन में लेते हैं, ठीक है दोस्तों। करते समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है इस बात का ध्यान रखना कि हमारा ये वाला सेक्शन, ये वाला जो पॉइंट है, आप देख लीजिएगा, मैं फ्लैश ऑन करता हूँ, ये वाली टीवी हमारी डिस्कनेक्ट होनी चाहिए क्योंकि ये टीवी सीधा जा करके पावर बोर्ड को सप्लाई देती है, पावर कार्ड को। अगर ये कनेक्ट रहेगी तो डायरेक्ट सप्लाई जाएगा इसके पावर सेक्शन में। चलिए अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इसका आर्मेचर सेक्शन जो पैनल के पीछे होता है। ये रहा इसका आर्मेचर सेक्शन, ये वाला, और ये हमारा मेन कॉन्टेक्टर है, मेन सप्लाई है, और ये हमारे आर्मेचर के फ्यूज है। सबसे ज़रूरी बात जो होती है वो ये होती है, कभी भी अगर आप मेगर वैल्यू चेक कर रहे हो तो ये ध्यान रखना ये फुल्ली डिसमेंटल्ड हो, ये फुल्ली डिसमेंटल्ड हो, मतलब एक दूसरे से टच में ना रहे।
पानी ना शुरू हो गया।